ऑल आज मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक बताने वाली हूँ, जिसका नाम है Multimedia. तो यहाँ पर Multimedia में फर्स्ट पॉइंट मैंने लिखा है computer give information in different form like text, audio, video, they called media and different media is called multimedia. मतलब कि कंप्यूटर जो हमारी है <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में, जैसे कि टेक्स्ट हो गया, ऑडियो, वीडियो हो गया, इन सभी को मीडिया कहा जाता है। लेकिन अगर इन सारे मीडिया, कलेक्शन ऑफ मीडिया को बोलते हैं Multimedia, जिससे हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की इन्फॉर्मेशन मिलती है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है, if any device use single media to give the information is called unimedia. मतलब कि यदि कोई device single media, single media use करके हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है तो उसको यूनी मीडिया बोलते हैं। मतलब जैसे कि रेडियो, रेडियो को Multimedia डिवाइस नहीं कहा जाएगा, इसे हम बोलेंगे यूनी मीडिया, क्योंकि इसमें सिर्फ हमें ऑडियो, ये सिर्फ हमें ऑडियो प्रोवाइड करता है। मतलब कि साउंड इफेक्ट का यूज़ करके हम सिर्फ चीज़ों को सुन सकते हैं, इसके अलावा दूसरी चीज़ें हम इसमें नहीं आ, कर सकते, है ना, और ना ही इससे समझ सकते कुछ भी। नेक्स्ट है, लेकिन आ, अगर कोई डिवाइस जो मल्टीपल मीडिया यूज़ करके हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है उसे Multimedia बोलते हैं। जैसे कि फ़ोन हो गया, कंप्यूटर हो गया। अब देखिए फ़ोन और कंप्यूटर, जैसे कि मैंने ऊपर एग्जांपल में लिखा है कि Multimedia मतलब कि टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो, है ना, ये सारी चीज़ें यूज़ करे, ऐसा डिवाइस जो ये सारी चीज़ें यूज़ करके हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करे, है ना। तो जो हमारा रेडियो है वो Multimedia में नहीं आएगा, क्योंकि ये सिर्फ ऑडियो ही हमें प्रोवाइड करता है, साउंड इफेक्ट का यूज़ करके हम सिर्फ चीज़ों को सुन सकते हैं यहाँ पर। जबकि जो फ़ोन और कंप्यूटर है वो Multimedia डिवाइस होगा, क्योंकि फ़ोन में हम टेक्स्ट मतलब टाइप भी कर रहे हैं चीज़ों को, है ना, लोगों को तक इन्फॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं टाइप करके, हम चीज़ों को सुन भी पा रहे हैं, है ना, गाने वगैरह भी हम सुन रहे हैं, या फिर हमने कोई रिकॉर्डिंग की है तो उसको हम देख भी पा रहे हैं वीडियो के थ्रू, और हम ऑडियो के थ्रू हम सुन भी पा रहे हैं। तो इसलिए इसको यूनी मीडिया ना बोल करके हम इसे Multimedia बोलते हैं। तो फ़ोन में भी सेम इन्फॉर्मेशन चीज़ें हम दूसरों को पहुंचा सकते हैं, उसी तरीके से कंप्यूटर में हम चीज़ों को देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं, उसमें हम टाइप भी कर सकते हैं। तो ये डिवाइसेस जो है Multimedia में आते हैं, जबकि रेडियो सिर्फ आता है हमारा यूनी मीडिया में। <clears throat> तो Multimedia के इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि टेक्स्ट होता है, फाइव कंपोनेंट्स हम यहाँ पर पढ़ेंगे, जैसे टेक्स्ट होता है, ऑडियो होता है, वीडियो होता है, इमेज हो सकती है और एनिमेशन हो सकते हैं, है ना। तो Multimedia के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स में कुछ कंपोनेंट्स यहाँ पर पढ़ेंगे, जो पांच कंपोनेंट्स हम यहाँ पर अभी देखना पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला वाला जो है वो टेक्स्ट है। तो कॉम्बिनेशन ऑफ फाइव एलिमेंट्स हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, जिसमें पहला है टेक्स्ट। टेक्स्ट क्या होता है? कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स होता है। कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स में देखिए अगर हम बात करें कि इनपुट क्या होगा, उसमें आउटपुट क्या होगा, सॉफ्टवेयर क्या होगा और उसके टाइप क्या होंगे, है ना। तो हम टेक्स्ट को इस तरीके से इन चार कंपोनेंट्स या एलिमेंट्स के थ्रू हम टेक्स्ट को पहचान सकते हैं।
जैसे कि इनपुट, तो इनपुट क्या हो सकता है टेक्स्ट में? कीबोर्ड, कीबोर्ड जहाँ से हम टाइप करते हैं तो वो क्या होगा? इनपुट होगा। आउटपुट क्या होगा? आउटपुट हमारा होगा मॉनिटर, जहाँ पर हम चीज़ों को देखते हैं, स्क्रीन, कोई भी स्क्रीन या डिस्प्ले स्क्रीन जहाँ पर हम चीज़ों को एज आ आउटपुट देखते हैं टेक्स्ट को, ठीक है। सॉफ्टवेयर क्या हो सकते हैं इसमें? सॉफ्टवेयर में जैसे कि आ, हमारा नोटपैड हो गया या एम एस वर्ड हो गया, जहाँ पर चीज़ों को टाइप करते हैं। नोटपैड या M S Word specially for documentation work के लिए यूज़ होता है और इसमें मल्टीपल फंक्शंस होते हैं जिससे कि हम टेक्स्ट को बहुत ही सुंदर, बहुत ही अट्रैक्टिव बना सकते हैं। स्पेशली फॉर टेक्स्ट के लिए यूज़ होता है, डॉक्यूमेंटेशन के लिए यूज़ होता है। डॉक्यूमेंटेशन में तो टेक्स्ट भी आ सकते हैं, ऑडियो, वीडियो कुछ भी आ सकता है। तो जब भी हम एम एस वर्ड यूज़ करेंगे तो उसमें हम देखेंगे बार पे डिफरेंट फंक्शंस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट वहाँ पर टैब्स होते हैं जहाँ पर अलग अलग चीज़ें होती हैं और उनके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस को हम यूज़ करके हमारे टेक्सचुअल फॉर्म को, हमारे डॉक्यूमेंटेशन को बहुत ही अट्रैक्टिव हम बना सकते हैं और हम खुद भी उसके सेव करके रख सकते हैं और हम दूसरों को भी प्रोवाइड कर सकते हैं। स्पेशली फॉर स्टूडेंट्स जो हम नोट्स बनाएंगे Multimedia के, वो हम जैसे कि ये मैंने यहाँ पर हैंड रिटन लिखा हुआ है, अगर हम इसको चाहूँ तो मैं टेक्सचुअल फॉर्म में एम एस वर्ड में लिख सकती हूँ, डिफरेंट डायग्राम्स डाल सकती हूँ और आपको वो हम प्रोवाइड कर सकती हूँ। तब देखिए ये हो गया क्या सॉफ्टवेयर। अब इसके टाइप क्या हो सकते हैं, जैसे कि टाइप में जैसे डॉट टी एक्स टी हो गया, डॉट डी ओ सी हो गया, है ना। तो ये जो एक्सटेंशन का यूज़ करके जो हम शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं, तो आ, हर कोई भी अगर हम फाइल को सेव करना होता है तो हमें एक्सटेंशन के थ्रू उसका नेम सेव करना पड़ता है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारी कोई भी फाइल सेव नहीं होगी। तो डॉट टी एक्स टी होता है नोटपैड के लिए, है ना। डॉट डी ओ सी होता है एम एस वर्ड के लिए। ऐसे पी पी टी अगर बना, डॉट पी पी टी जो है प्रेजेंटेशन बनाने के लिए होता है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जितने भी डॉक्यूमेंटेशन के वर्क के लिए जो भी हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, उन सभी को हमें अगर उन फाइल्स को सेव करना है तो फिर हमें कहीं ना कहीं एक्सटेंशन का यूज़ करके फ़ाइल को सेव करना पड़ेगा और सबके अलग अलग फ़ाइल के अलग अलग एक्सटेंशंस होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया टेक्स्ट। टेक्स्ट क्या होता है? कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स होता है, जिसमें कि इनपुट क्या होगा? कीबोर्ड होगा, आउटपुट मॉनिटर होगा। कीबोर्ड के थ्रू हम टेक्स्ट को टाइप करते हैं, आउटपुट के थ्रू मतलब मॉनिटर में हमें डिस्प्ले हो जाता है। सॉफ्टवेयर डॉक्यूमेंटेशन या टेक्स्ट के लिए जो सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे M S Word, P P T, notepad कुछ भी हो सकता है और उसके टाइप्स यहाँ पर एक्सटेंशन का यूज़ करते हुए हम फाइल को सेव करते हैं, वो उनके टाइप्स होते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है components ऑफ Multimedia में इमेज। इमेज क्या होती है? कैप्चर्ड इमेजेस। कोई भी किसी भी के थ्रू हम कोई भी इमेज अगर हम कैप्चर करते हैं, लाइक कैमरा, कैमरा से अगर हम कोई इमेज को कैप्चर करते हैं, ठीक है, तो कैमरा इसका क्या होगा? इनपुट होगा। उसको हम देखते कहाँ पर है? मॉनिटर पर देखेंगे तो मॉनिटर क्या होगा? इसका आउटपुट होगा। मतलब कि हम ऐसा कह सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को कैप्चर करने के बाद कैप्चर्ड फॉर्म में अगर उसे हम डिस्प्ले करते हैं, डिजिटली डिस्प्ले करते हैं मॉनिटर में, तो उसको हम बोलेंगे इमेज। कैप्चर्ड फॉर्म में उसको हम डिजिटली प्रेजेंट करते हैं अगर हम सिस्टम में, तो उसको हम बोलेंगे इमेज, ठीक है। तो इमेज का इनपुट क्या होगा? कैमरा, और आउटपुट क्या होगा? यहाँ पर ये चार component लिखे हुए। इनपुट क्या होगा? कैमरा। आउटपुट क्या होगा? कंप्यूटर सिस्टम या डिस्प्ले स्क्रीन। उसके सॉफ्टवेयर्स क्या क्या हो सकते हैं? फ़ोटोशॉप हो सकता है, है ना। इसके अलावा एम एस पेंट हो सकता है, माइक्रोसॉफ्ट पेंट, या फिर पिकासा हो सकता है। तो इमेजेस की दो तीन सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ठीक है। और इनके टाइप क्या हो सकते हैं, मतलब कि फ़ाइल है, अगर पिकासा में फ़ाइल है या एम एस पेंट में फ़ाइल है या फोटोशॉप में फ़ाइल है, तो उसको सेव करोगे तो मैंने अभी बताया कि सेव करने के लिए उसमें एक्सटेंशन यूज़ करना पड़ता है। तो इमेजेस के हो सकते हैं dot J P G, dot P N G, dot T I F या बी एम पी। तो सभी में डॉट लगा के, एक्सटेंशन लगा के हम जे पी ई जी या पी एन जी में फॉर्मेट में या टी I F form में, किसी भी फॉर्म में इमेज को हम सेव कर सकते हैं। <clears throat> Next है क्या? ऑडियो। ऑडियो क्या होता है? साउंड वाइब्रेशंस होते हैं, मतलब कि साउंड कार्ड के प्रोसेसर या फिर मेमोरी की हेल्प से प्रोसेस करके हम इसको जनरेट कर सकते हैं और स्पीकर के द्वारा इसे हम सुन भी सकते हैं। तो ये होते हैं ऑडियो, है ना, साउंड वाइब्रेशंस। तो <clears throat> इसमें इनपुट क्या हो सकता है? माइक्रोफोन इनपुट हो सकता है। आउटपुट क्या हो सकता है? स्पीकर, जहाँ पर हम चीज़ों को सुनते हैं एज आ आउटपुट, ठीक है। इसके अलावा इसके सॉफ्टवेयर्स क्या होंगे? सॉफ्टवेयर जैसे प्लेयर का यूज़ करते हैं हम ऑडियो सुनने के लिए, तो वी एल सी हो गया, ये विंडो मीडिया प्लेयर हो गया, गोम प्लेयर हो गया, कई सारे प्लेयर्स होते हैं जहाँ पर हम ऑडियो को सुन सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसका टाइप क्या होगा, ये चारों चीज़ें हम सभी में कवर करेंगे। इनपुट क्या होगा इसमें, माइक्रोफोन, आउटपुट क्या होगा इसमें, स्पीकर, सॉफ्टवेयर क्या होगा इसमें, प्लेयर का अगर नाम ले तो V L C, Multimedia player, GOM player use कर सकते हो। और टाइप क्या होंगे इनके, एम पी थ्री है ना, dot web, W A V है ना। तो ये सारे चीज़ें ऑडियो में हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा और भी एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हैं। <clears throat> अगला है वीडियो। वीडियो क्या होता है? Sequential collection of images, captured images, सब इमेजेस का कलेक्शन वीडियो कहलाता है, ठीक है। इसमें इनपुट क्या होगा? कैमरा हो सकता है। आउटपुट क्या होगा? मॉनिटर हो सकता है। सॉफ्टवेयर में वही V L C media, window media player, ये सब हो सकते हैं। और जो इसके टाइप होंगे वो भी एम पी फोर होगा, डॉट एम ओ वी होगा। <clears throat> तो इस तरीके से ऑडियो और वीडियो के लगभग इनपुट, आउटपुट, सॉफ्टवेयर्स और टाइप उसके लगभग सिमिलर होंगे, ठीक है। और लास्ट component आता है एनिमेशन। एनिमेशन क्या होता है? Imaginary video created by software, है ना। इसके सॉफ्टवेयर कौन कौन से हो सकते हैं? फ्लैश होता है, थ्री डी मैक्स होता है, ठीक है। इस तरीके से हम ये सारे कंपोनेंट्स को कवर कर सकते हैं। और Multimedia के साथ साथ उसके इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स भी हम आपको लिखना अगर वो एग्जाम में आता है, ठीक है। Thank you.